बोले चूड़ियां बोले कंगना, कूद के आ गई बीजेपी के अंगना। कांग्रेस पूछे क्या है इनका भाव, अपना ही गिरा लिया। हे भगवान दे जा दे जा थोड़ी अकल दे जा, कांग्रेस को थोड़ी सी तो अकल दे जा। ऐसी होंगी इनकी हरकतें तो हो जाएगा खराब सबका भेजा हो। <laughs> छोटे नेताजी। नमस्कार मेरे भाई और बहनों, इस बॉय छोटे नेताजी। पॉलिटिक्स के गलियारों में घूमते घूमते छोटे मोटे नेता तो हम भी बन ही गए हैं। आज का रंगारंग कार्यक्रम शुरू करते हैं कंगना रनौत जी के नाम से। हिमाचल प्रदेश की मंडी सीट से आने वाली लोकसभा चुनाव वो लड़ेंगी। पॉलिटिक्स की इस होलसेल मंडी में एक दुकान इनकी भी लग गई है और आते ही कांग्रेस ने इनकी दुकान चलवा भी दी है। जय हो कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत जी की। वैसे तो लोग बोलते हैं कि बोले चूड़ियां बोले कंगना, क्योंकि कंगना जी तो वैसे भी बहुत बोलती हैं, लेकिन इस बार तो कांग्रेस कंगना की विकेट लेने के चक्कर में खुद को ही kangana ranaut करा बैठी है। <laughs> वैसे बहुत से लोग कह रहे थे कि कंगना की पॉलिटिक्स में एंट्री हुई है, कमाल कर रहे हो यार, हद हो गई है। इतने सालों से कंगना जी जिस शिद्दत से बीजेपी के लिए बिना कहे बैटिंग कर रही थी, ये तो इवेंचुअली होना ही था। जितना कंगना जी हिंदुत्व की बात करती थी, जिस तरह ऑपोजिशन पार्टी से भिड़ जाती थी, जितनी तारीफ वो पीएम मोदी जी की करती थी, आउट ऑफ द वे जाकर यही लगता था कि बीजेपी को ज्वाइन कर ही लेंगी। पॉलिटिक्स के सवालों पर कंगना जी का ओपिनियन रहता था, तो वैसे हैरत होनी नहीं चाहिए कि भाई कंगना जी पॉलिटिक्स में कैसे आ गई। लेकिन हां, फॉर्मली कंगना जी की एक्टिव पॉलिटिक्स में एंट्री होते ही कांग्रेस ने उनको हेड स्टार्ट दे दिया। दिल कितना बड़ा है देखिए आप ऑपोजिशन का। बीजेपी को बार बार चुनाव जितवा देते हैं, उनके पॉलिटिकल रूकीज को भी फाउंडेशन बढ़िया वाली दे देते हैं। इस प्रोसेस में भले ही खुद की बेइज्जती हो जाए कोई परवाह नहीं, बस सामने वाला अपना करियर सेट कर ले है। ये होती है असली मोहब्बत की दुकान। क्यों राहुल जी है? <laughs>
मजा आया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।
सुप्रिया श्रीनेत जो अक्सर आपको टीवी न्यूज चैनल्स पर डिबेट करती हुई दिख जाएंगी, वो कांग्रेस की सीनियर नेता और प्रवक्ता हैं। उन्होंने भी इस पॉलिटिकल करियर में एंट्री से पहले कई न्यूज चैनल्स में बतौर जर्नलिस्ट काम किया। अब वैसे कांग्रेस जब कहती है कि कैसे कोई आर्मी से, जुडिशरी से, मीडिया से अपनी नौकरी छोड़कर सीधे बीजेपी में एंट्री कर जाता है, तो क्या इसका मतलब यह था कि वो पहले ही बीजेपी के पार्टी एजेंडा के हिसाब से काम कर रहा था? <laughs> तो क्या ये सेम बात सुप्रिया जी या कांग्रेस आप अपने आप से भी पूछेंगे या नहीं? है नहीं, बस ऐसी जनरल नॉलेज के लिए पूछ रहे हैं, बुरा मत मानना प्लीज। बाकी सुप्रिया जी के social media पे थोड़ी देर के लिए एक ऐसी पोस्ट आई जिसके बाद बवाल मच गया। इतना बवाल कि न्यूज चैनल्स केजरीवाल जी की ईडी की रिमांड में वेल बीइंग की परवाह अब नहीं कर रहे हैं, वो अब प्राइम टाइम पर भी कंगना और कांग्रेस ही चला रहे हैं।
ये पोस्ट जो आप देख रहे हो कि मंडी में भाव क्या चल रहा है और कंगना जी की फोटो साथ लगा दी थी, इस पोस्ट को किया डिलीट सुप्रिया जी एकदम से उसके बाद बोली कि मैंने नहीं किया, किसी और के पास मेरे अकाउंट का एक्सेस था जिसने ये डाला होगा। मतलब ब्लेम शिफ्ट किया उन्होंने अपने किसी सोशल मीडिया मैनेजर की तरफ। लेकिन आप अपने छोटे नेताजी की नजर को तो जानते ही हो, जब हमारी उस पोस्ट पर नजर पड़ी भाइयों बहनों तो ऑब्वियसली जो डबल मीनिंग बात लिखी थी उसके परे लिखे हुए हैशटैग्स जो दिखे मुझे, हैशटैग ध्रुव राठी, हैशटैग हार्दिक पांड्या। भाइयों बहनों, कंगना जी की पोस्ट पे ध्रुव राठी और हार्दिक पांड्या का क्या काम? मतलब ये भी निकल सकता है भाइयों बहनों कि ये जो सोशल मीडिया मैनेजर था ये शायद कोई तो रैंडम ट्रोल अकाउंट चलाता है, शायद कांग्रेस की तरफ से, शायद बीजेपी और कंगना को टारगेट करना चाहता है और पोस्ट पे unrelated trending hashtag Hardik Pandya को लगा के अपनी पोस्ट को एम्पलीफाई करना चाहता है। खैर, उधर हार्दिक पांड्या भी इसलिए ट्रेंडिंग थे क्योंकि उनकी किरकिरी हो रही थी, इधर सुप्रिया जी भी ट्रेंडिंग हो गई, इनकी भी किरकिरी हुई। ऐसा लगता है कि गलती से बिना अकाउंट स्विच किए उस सोशल मीडिया मैनेजर ने, उस भाई या बहन ने गलत अकाउंट पे गलत पोस्ट डाल दिया। ये हरकत बिल्कुल वैसी ही है जैसे बॉस की बुराई आपने दोस्त से करनी थी लेकिन गलती से बॉस को ही गालियां लिख के भेज दी। जिसकी चैट का स्क्रीनशॉट लिया था उसको ही वो स्क्रीनशॉट आपने भेज दिया। बट क्लियर है ये, जैसे सलमान भाई की गाड़ी ड्राइवर चला रहे थे और काला हिरण भी हार्ट अटैक से ही मरा था, वैसे ही सुप्रिया जी का अकाउंट भी कोई सोशल मीडिया मैनेजर ही चला रहा था। <laughs> कहने का तात्पर्य यह है कि बोले चूड़ियां बोले कंगना, कूद के आ गई बीजेपी के अंगना, कांग्रेस पूछे क्या है इनका भाव, अपना ही गिरा लिया। हे भगवान दे जा दे जा थोड़ी अकल दे जा, कांग्रेस को थोड़ी सी तो अकल दे जा, ऐसी होंगी इनकी हरकतें तो हो जाएगा खराब सबका भेजा हो। <laughs> भाइयों बहनों, इसी के साथ आज का रंगारंग कार्यक्रम यहीं पर संपन्न हुआ। फिर लौटेंगे छोटे नेताजी पॉलिटिक्स के गलियारों से बड़े बड़े नेताओं की बातचीत लेकर। जाते जाते आपके छोटे नेताजी एक लतीफा सुनाना चाहेंगे। भाइयों बहनों, एक बार आपके छोटे नेताजी से एक सज्जन व्यक्ति ने सवाल किया कि आप इंडिया की डेवलपमेंट को सारी दुनिया में नंबर एक कैसे बनाओगे? तब आपके छोटे नेताजी ने भी कह दिया कि हम पॉपुलेशन शब्द को बदल के डेवलपमेंट रख देंगे। फिर सभी लोग बोलेंगे पूरी दुनिया में इंडिया की डेवलपमेंट नंबर वन है और इंडिया में हर सेकंड बीतने के साथ साथ लगभग पचास डेवलपमेंट हो रही हैं। <laughs> इट्स बॉय छोटे नेताजी, पीस आउट।